हेलो भाइयों, इस वीडियो के अंदर अपने पर बात करेंगे जो आज से यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया और स्कॉटलैंड के बीच में टी ट्वेंटी सीरीज स्टार्ट होने वाली है आज से, और उसका पहला मुकाबला आज खेला जाएगा। तो इस मैच की पूरी की पूरी जानकारी आपको वीडियो में दूंगा। बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है अच्छे से समझना है, आपको एक एक चीज क्लियर हो जाएगी। तो भाइयों बिना देरी के वीडियो करते शुरू। मुकाबला जो है स्टार्ट होगा साढ़े छह बजे शाम को और मुकाबला जो है वो खेला जाएगा ग्रेनेस क्रिकेट क्लब के अंदर ये मुकाबला खेला जाएगा। ये चीज आप ध्यान में रख के चलिएगा। सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट चीज क्या है भाइयों कि अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी के सारी यहीं पर मिलेंगी। जैसे कि इनका जो बैटिंग ऑर्डर आएगा वो, और इस मैच में क्योंकि देखो ऑस्ट्रेलिया बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है एज कंपेयर टू स्कॉटलैंड, तो यहाँ पर जो फाइनल टीम आएगी वो टॉस के अकॉर्डिंग आएगी। तो वो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे ही देखने को मिलेंगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन के अंदर पहले comment में टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अब यहाँ पर अपन बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की। तो देखो मुक-, मुकाबला जो है वो खेला जाएगा ग्रेंज क्रिकेट क्लब पे, और यहाँ की अगर मैं बात करूँ ना तो ग्रेंज क्रिकेट क्लब पे यहाँ पर देखो पहले बात करते हैं दोनों टीमें आपस में एक ही मुकाबला खेली है और वो हुआ था वर्ल्ड कप के अंदर जो अभी हुआ था, और जो कि यहाँ पर काफी टक्कर का मुकाबला हुआ था। सिर्फ छह रनों से ऑस्ट्रेलिया ने वो मुकाबला जीता था। तो समझ सकते हो कि अच्छी खेली थी स्कॉटलैंड भी उस मैच में। अब इस वेन्यू की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो पांच मैचेस हुए हैं उसमें से चार जीते बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और एक मैच चेज हुआ है। ये लास्ट के पांच मैच की मैं बात कर रहा हूं, मतलब यहाँ पर लास्ट के पांच मैच में बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम को एडवांटेज रहा है। अब जो लास्ट पांच मैच हुए वहां पर हुआ क्या है तो आप देखो फर्स्ट इनिंग के अंदर 20 विकेट फास्ट को, स्पिनर्स को 12 विकेट है। सेकंड इनिंग के अंदर फास्ट को 29 विकेट है, स्पिनर्स को 10 विकेट है। तो आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर फास्ट बॉलर्स को ज्यादा विकेट्स मिलते हैं एज कंपेयर टू स्पिनर्स। ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। एवरेज स्कोर यहाँ पर 170 से 200 के बीच में आपको दिख सकता है। ये स्कोर आपको कब दिखेगा, जब ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करेगी तब। अगर स्कॉटलैंड ने पहले बैटिंग की तो हो सकता है कि आपको कम स्कोर देखने को यहाँ पर मिल जाए। अब देखो पहले बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया टीम की कि इनकी टीम की क्या प्लेइंग इलेवन रह सकता है और क्या इनका बैटिंग ऑर्डर रह सकता है। तो इनकी तरफ से मोस्ट लाइकली ओपन करेंगे ट्रेविस हेड और जैक फ्रेजर मगर्क, फिर आएंगे यहाँ से Mitchell Marsh, Josh Inglis, Cameron Green, Marcus Stoinis, Tim David, Sean Abbott, Xavier Bartlett, Adam Zampa और नेथन एलिस। तो ये इनकी टीम का मोस्ट लाइकली प्लेइंग इलेवन रह सकता है विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में अपन स्टैट्स भी देख लेंगे, जिससे अपन को सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, कौन से प्लेयर अपने लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन से प्लेयर उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। तो देखो पहले यहाँ पर अपन बात कर लेते हैं ट्रेविस हेड के बारे में। तो जो ट्रेविस हेड है भाई, हेड टू हेड में एक मुकाबला खेला है, उसमें अड़सठ रन है और अड़सठ का इनका एवरेज है। फॉर्म आप देखो रिसेंटली जो टी ट्वेंटी खेल के आ रहा है ये, वहां पर चौवन, तिरपन, छप्पन, सतहत्तर not out, no not out, बहुत ही कमाल के फॉर्म में है, बिल्कुल आपकी टीम में होने चाहिए। Jake Fraser McGurk head to head नहीं खेले, ना ही टी ट्वेंटी I खेले, ये इनका डेब्यू रहने वाला है। तिरपन टी ट्वेंटी करियर में खेले, एक हजार छप्पन रन, बाईस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म ग्यारह अठारह ग्यारह अठारह तीन है। फॉर्म थोड़ा सा कंसर्न है, लेकिन ध्यान रखना ये बंदा आपके लिए ट्रंप का काम करने वाला है। मिचेल मार्श है, यहाँ पर हेड टू हेड में एक मैच में आठ रन है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो अठारह आठ एक बारह सैंतीस है। फॉर्म उतना तगड़ा नहीं है, लेकिन प्लेयर बढ़िया है। जोश इंग्लिस है, इक्कीस टी ट्वेंटी में चार सौ सत्तर रन है। रिसेंट फॉर्म चौबीस पैंतालीस आठ सैंतीस अठारह है। जोश इंग्लिस ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है उस कंडीशन में, ये चीज आप ध्यान में रखना। फिर आएंगे ऐसे कैमरन ग्रीन, टी ट्वेंटी में आठ मैच में एक सौ उनतालीस पांच विकेट है। रिसेंट फॉर्म बत्तीस एक विकेट, अड़तीस एक विकेट, सत्ताईस एक विकेट है। जो ये टी ट्वेंटी खेल के आ रहा है वहां पर अच्छा कर रहा था, लेकिन यहाँ पर दो चीजें देखने वाली रहेगी कि ऑस्ट्रेलिया में ये मतलब कितने मेन बॉलर खेलते हैं, क्या इसको पूरे ओवर मिल पाएंगे, वो चीजें जब इनका प्लेइंग इलेवन आएगा ना तब डिसाइड हो पाएगी। मार्कस स्टोइनिस है, हेड टू हेड में एक मैच में उनसठ रन, फॉर्म छत्तीस एक विकेट, जीरो विकेट, उनतालीस एक विकेट, ग्यारह एक विकेट, नौ बैटिंग। तो यहां से अभी के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन है, तो देखो यहां से अभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए ट्रेविस हेड है, जैक फ्रेजर मगर्क इंपॉर्टेंट रहेंगे, मिचेल मार्श इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये तीनों कब के लिए मैं मान रहा हूं कि जब ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करेगी, अगर ऑस्ट्रेलिया बाद में बॉलिंग करती है तब टीम अलग रहेगी। और यहाँ से मार्कस स्टोइनिस को भी मैं अभी के लिए टीम में रख के चलूंगा। तो अभी के लिए चार प्लेयर पिक करूंगा। नेक्स्ट जो प्लेयर है यहाँ पर उनकी बात करेंगे तो यहाँ पर टिम डेविड है, जो कि आपको नंबर सात के करीब ही दिखेंगे क्योंकि फिनिशर का इनका रोल रहता है। हेड टू हेड में दो मैच खेले, उसमें पच्चीस रन, पच्चीस का एवरेज, जीरो विकेट है। रिसेंट फॉर्म नौ बैटिंग चौबीस, नौ बैटिंग दो पंद्रह है। टी ट्वेंटी का इनका फॉर्म है। सीन एबट है, टी ट्वेंटी में पंद्रह मैच में इक्कीस रन, पंद्रह विकेट है। रिसेंट फॉर्म जीरो विकेट, चार विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट है। द हंड्रेड ये खेल के आ रहा है। जवेरी बर्टलेट अगर खेलते हैं तो एक ट्रम्प रहेंगे, स्पेशली ऑस्ट्रेलिया की पहली बॉलिंग पर। टी ट्वेंटी में एक मैच में दो विकेट है, recent form zero wicket, zero wicket, दो विकेट, एक विकेट है। एडम जैम्पा है, हेड टू हेड में एक मैच में एक विकेट, रिसेंट फॉर्म दो विकेट, एक विकेट, चार विकेट, जीरो विकेट और दो विकेट है। तो फॉर्म इनका भी बढ़िया है और ये भी द हंड्रेड खेल के आ रहे हैं। नेथन एलिस डेथ के स्पेशलिस्ट है, सत्रह मैच में अट्ठाईस विकेट है करियर में, हेड टू हेड में एक मैच में एक विकेट है, रिसेंट फॉर्म जीरो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट और जीरो विकेट है। तो यहां से देखो इंपॉर्टेंट कौन कौन है। अगर जैसा कि मैं मान के चल रहा हूं कि भाई ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करेगा तो उस कंडीशन में मेरे लिए सीन एबट, बर्टलेट, जैम्पा और नेथन एलिस चारों जो प्लेयर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं इनके किसी भी बॉलर को यहाँ पर ड्रॉप करते हो आप और अगर चलता है तो आपका वन साइडेड लॉस करवा सकता है, ये चीज आप ध्यान में रखना। बाकी अब देख लेते हैं इनके बेंच के प्लेयर। तो बेंच पर इनकी तरफ से कूपर कोनली है जो कि कैमरन ग्रीन की जगह खेल भी सकते हैं। इनके नाम अगर आप देखोगे ना यहाँ पे तो देखो पंद्रह टी ट्वेंटी में दो सौ छब्बीस रन छह विकेट है, बीबीएल वगैरह खेलते हैं ये। रिसेंट फॉर्म तीन विकेट दस पैंतीस सैंतीस इकतीस दो विकेट है।
एरन हार्डी सात टी ट्वेंटी में उनहत्तर रन चार विकेट है। रिसेंट फॉर्म बाईस उन्नीस चालीस दो विकेट उन्नीस ज़ीरो विकेट है। राइली मेरेडिथ है, इसके नाम अगर आप देखोगे पाँच टी ट्वेंटी में आठ विकेट है, रिसेंट फॉर्म ज़ीरो विकेट एक wicket zero wicket zero wicket और एक विकेट है। इनकी तरफ़ से आपको पावर प्ले में बॉलिंग करवाते नज़र आएँगे Sean Abbott, Marcus Stoinis, Bartlett और डेथ में दिख जाएँगे आपको नेथन एलिस, बर्टलेट और सीन एबट आपको डेथ के अंदर बॉलिंग में करवाते हुए नज़र आ जाएँगे। अब ये तो बात हो गई ऑस्ट्रेलिया की टीम की। अब बात कर लेंगे अपन स्कॉटलैंड की टीम की कि उनकी टीम का क्या प्लेइंग इलेवन रह सकता है और क्या उनका बैटिंग ऑर्डर रह सकता है। तो इनकी तरफ़ से ओपनिंग करेंगे जॉर्ज मंसी और माइकल जोन्स, फिर आने चाहिए ब्रेंडन मैकमलन, फिर आएँगे Richie Berrington, Matthew Cross, Michael Leask, Chris Greaves, Mark Watt, Sufyan Sharif, Chris Sole और ब्रैड will. तो ये इनकी टीम का मोस्ट लाइकली प्लेइंग इलेवन रह सकता है विद बैटिंग ऑर्डर। स्टैट्स की अगर मैं बात कर लेता हूं अब यहाँ पे, तो देखो इनकी तरफ़ से जॉर्ज मंसी और यहाँ पर देखो Michael Jones most likely open करेंगे। जॉर्ज मंसी के नाम अगर आप देखोगे यहाँ पे तो देखो हेड टू हेड में एक मैच में पैंतीस है, वेन्यू पर पंद्रह मैच में तीन सौ सोलह रन है और रिसेंट फॉर्म टी टेन खेल के आ रहे हैं ये दो पचास नौ बैटिंग अठारह दो है, ठीक ठाक सा फॉर्म है। अगर देखो इनकी टीम पहले बैटिंग कर रही है तो ट्राई कर लेना, क्योंकि उस कंडीशन में क्या है ना इंग्लिश उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, फिर मंसी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। माइकल जोन्स है, हेड टू हेड में एक मैच में दो रन है, वेन्यू पर एक मैच में ज़ीरो रन, रिसेंट फॉर्म चौदह रन है। ब्रेंडन मैकमलन ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है। देखो हेड टू हेड में तो एक मैच में अट्ठाईस ही रन है, लेकिन इस वेन्यू पे अगर आप इनका रिकॉर्ड देखोगे ना, चार मैच एक सौ छिहत्तर रन चौवालीस का एवरेज है, एक विकेट भी है, तो इस वेन्यू पर इनका रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। रिसेंट फॉर्म टी टेन का है, जीरो नौ बैटिंग ग्यारह अठारह बारह है। रिची बेरिंगटन टीम के कप्तान, हेड टू हेड में एक मैच में बयालीस रन, वेन्यू पर पंद्रह मैच में चार सौ तेईस रन है और दो विकेट है। वेन्यू पर इनका भी रिकॉर्ड काफी बढ़िया है और ये अच्छे प्लेयर भी हैं। रिसेंट फॉर्म नवासी अड़तीस नौ बैटिंग बावन सत्रह है, फॉर्म भी इनका बढ़िया है। फिर आएँगे यहाँ से Matthew Cross, head to head में एक मैच में अठारह, वेन्यू पर चौदह मैच में दो सौ अट्ठाईस, recent form no batting no batting no batting और पांच है। माइकल लिस्क है, हेड टू हेड में एक मैच खेले पांच रन जीरो विकेट है, और यहाँ पर वेन्यू पर पंद्रह मैच में एक सौ नब्बे सोलह विकेट है। रिसेंट फॉर्म दो विकेट पच्चीस जीरो विकेट छह दो विकेट नौ दो विकेट है। अगर जब विकेट पिच रिपोर्ट आएगी, अगर लगता है कि विकेट थोड़ा सा ड्राई है तो ये बंदा आपके लिए इंपॉर्टेंट उस कंडीशन में बन जाएगा। लेकिन अभी के लिए यहाँ से देखो जॉर्ज मंसी में इंपॉर्टेंट मान रहा हूँ, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ उनकी टीम पहले बैटिंग करेगी और रिची बैरिंगटन को मैं टीम में रखूंगा। यहाँ से ब्रेंडन मैकमलन भी एक अच्छे खासे ऑप्शन आपके लिए बन सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लेयर है इनकी टीम की उनकी बात कर लेते हैं तो क्रिस ग्रीव्स है, हेड टू हेड में एक मैच नौ रन जीरो विकेट है। वेन्यू पर अगर बात करेंगे छह मैच में एक सौ सत्रह दो विकेट है। रिसेंट फॉर्म नो बैटिंग चार एक विकेट एक विकेट नौ जीरो विकेट है। मार्क वोट है, हेड टू हेड में एक मैच में दो विकेट, वेन्यू पर चौदह मैच में तेरह विकेट है। Recent form no batting zero wicket एक विकेट दो विकेट है। सुफियान शरीफ है, हेड टू हेड में एक मैच में दो विकेट है, वेन्यू पर चौदह मैच में दस विकेट है। और रिसेंट फॉर्म की बात करेंगे तो जीरो विकेट जीरो विकेट दो विकेट दो विकेट है। इंपॉर्टेंट रहेगा अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तब आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। Chris Sole head to head में एक मैच में जीरो विकेट, वेन्यू पर चार मैच में चार wicket. Brad Will head to head में एक मैच में एक विकेट है।
लिस्टे क्रिकेट हाल फ़िलहाल में खेल रहे हैं। रिसेंट फॉर्म एक विकेट, ज़ीरो विकेट, एक विकेट और दो विकेट है। तो यहाँ से अभी के लिए तो मैं सिर्फ़ एक बॉलर रखूँगा, वो है मार्क वोट। बाकी ये दोनों बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तब। अगर सेकंड बॉलिंग करेगी इनकी टीम तो फिर ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग काफी बढ़िया है। बेंच पर जो इनके प्लेयर है उनमें है ब्रेड क्यूरी, जो कि अगर देखो करियर में तेरह मैच में इक्कीस विकेट है बंदे के नाम, और वेन्यू पर आप रिकॉर्ड देखो चार मैच में बारह विकेट है। खेलता है तो ट्रंप बन सकता है। टी टेन का फॉर्म है रिसेंट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट और एक विकेट और दो विकेट है। ओली हैरिस है, टी ट्वेंटी में पच्चीस मैच में चार सौ बीस रन, उन्नीस का एवरेज, वेन्यू पर नौ मैच में एक सौ छिहत्तर रन, रिसेंट फॉर्म ज़ीरो ज़ीरो चार पंद्रह और नौ है। जैक जार्विस है, ये भी एक यंग प्लेयर है, टी ट्वेंटी में तीन मैच में पैंतालीस सात विकेट है। रिसेंटली ये टी टेन खेल के आ रहा है जहां पर एक विकेट, नौ बैटिंग, बारह एक विकेट, उन्नीस एक विकेट है। यहाँ पर चार्ली कैसल है, ओडीआई में दो मैच में सात विकेट है। चार्ली टीयर है, टी ट्वेंटी में चार मैच में सैंतालीस, जेस्पर डेविडसन ओडीआई में यहाँ पर दो मैच में पांच विकेट है। तो अगर कोई खेलता है तो रिकॉर्ड मैंने आपको बता दिए हैं। इनकी तरफ से स्टार्टिंग ओवर डालने चाहिए Brad Will, Sufiyan Sharif, Chris Salt और डेथ के अंदर यहाँ पर आने चाहिए क्रिस सोल, सुफियान शरीफ और ब्रेड will. अब देखो एनालिसिस वाला जो पार्ट था इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। अब चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चैनल से आपका ज्वाइन होना जरूरी है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले comment में टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा, तो जल्दी से जाकर टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। अब देखो फिलहाल के लिए जो मेरी डेमो टीम है मैं आपको बता देता हूं कि ये टीम मेरी रहेगी जब ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करेगा। तो मैंने यहाँ पर रखा है जॉर्ज मंसी को मैंने रखा है, Mitchell Marsh, Travis Head, Richie Berrington, Jake Fraser McGurk, Marcus Stoinis, यहाँ से Zampa, Nathan Ellis, Sean Abbott, Bartlett और मार्क वॉट. कैप्टन मेरे सीन एबट रहेंगे और वाइस कैप्टन जैम्पा। बाकी फाइनल टीम अगर मान लो भाई ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो अलग होगी, वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।